हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी बकरी बैठ गई है, खड़ी नहीं हो पा रही है, या यदि आपकी बकरियों में थोड़ी सी चलने में दिक्कत आ रही है, लड़खड़ा के चल रही है, तो इसके लिए आपको कौन से इंजेक्शन का प्रयोग अपनी बकरियों में करना चाहिए। बहुत से बकरी पालकों में ये दिक्कत भी रहती है बकरी पालक बकरियों को देख देख करके, और उनकी ये सबसे बड़ी समस्या भी है। तो इसके लिए आपको किस तरह का इंजेक्शन लगा करके आप अपनी बकरियों को आप खड़ी भी कर सकते हैं और उसे जो लंगड़ा करके चल रही हैं वह भी ठीक हो सकती है। यदि आपको इस तरह की यदि किसी भी तरह की वीकनेस या कमजोरी आ गई है तो उसकी वजह से भी आपकी बकरियां ठीक हो जाएंगी। तो इसके लिए मैं आपको जो दो इंजेक्शन बताऊंगा, फर्स्ट इंजेक्शन बताऊंगा मैं आपको जो Mecovet XL जो आपको दिख रहा है मिथाइल कोबालामिन साल्ट का जो इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन आप अपनी बकरियों को दो से तीन एम एल, जो लार्ज बकरियाँ हैं, बड़ी बकरियाँ हैं, तो उसे आप दो से तीन एम एल इंट्रावेनस व इंट्रामस्कुलर दोनों रूट से, किसी भी रूट से आप अपनी बकरियों में लगवा सकते हैं। लगातार आपको तीन दिन से लेकर के पाँच दिन तक आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपनी बकरियों में करवा सकते हैं ताकि आपकी बकरियों में किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो। इसी के तौर पर आप एक इंजेक्शन आप जो विरबेक आता है फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन जो मेग्लोडाइन इंजेक्शन है, ये भी आप अपनी बकरियों में दो एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन भी आप उसको लगाना है। ये भी आप तीन से चार दिन आप अपनी बकरियों को लगवाना है। देखो ये दोनों इंजेक्शन है, ये आपको एक इंजेक्शन आपको एक साइड, दूसरा इंजेक्शन आपको दूसरी साइड, यानी दोनों इंजेक्शन आप लगा सकते हैं, लगातार लगा सकते हैं। यदि आपकी बकरियां प्रेग्नेंट हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नॉन प्रेग्नेंट है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में ही आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। ये दोनों इंजेक्शन आप क्या करेंगे, यदि आपकी बकरियों में किसी भी तरह की यदि दिक्कत आ गई है, किसी भी तरह की दिक्कत का मतलब यदि आपकी बकरियां चलने फिरने में, उठने बैठने में, बहुत सी इस प्रकार की बकरियां जो बैठ जाती हैं तो वो खड़ी नहीं हो पाती हैं और कई बार क्या है कि खड़े होने में वो दिक्कत करती हैं, तो इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। कई बार बकरियों में Paralysis की भी शिकायत हो जाती है तो उसके अंदर भी आपको ये इंजेक्शन लगाएंगे तो और भी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और रही बात जो ये इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन आप जिस प्रकार से यदि आपकी छोटी बकरियां हैं तो उसमें कम डोज दे सकते हैं, जिनका बॉडी वेट ज़्यादा है तो उनमें ज़्यादा दे सकते हैं। और रही बात बकरों में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं या भेड़ में भी आप इनका प्रयोग कर सकते हैं, यानी भेड़ बकरे बकरियों में तीनों में आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं यदि आपको जो मैंने बताई है बैठ गई है, खड़ी हो गई। और रही बात इनके लिए आप बकरियों में ये इंजेक्शन क्या काम करते हैं, इनके लिए मैं आपको एक डिटेल से वीडियो लेकर के आऊँगा कि ये और अलग अलग डिजीज़ में ये इंजेक्शन क्या क्या काम करते हैं, वो आपको आने वाले समय में डिटेल सी वीडियो मिल जाएगी। यदि आपको इस तरह की मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इंतजार कि आप कमेंट में लिखिए मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और जितने भी बकरी पालक हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है। यदि आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको सब्सक्राइब कर लें। बकरियों के बारे में भी इस चैनल में सही और सटीक जानकारी आपको समय समय पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।